दोस्तों स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने एजुकेशन चैनल Edutuber dev में। दोस्तों राजस्थान के ऐतिहासिक व्यक्ति का हम पहला भाग कर चुके हैं, अगर अभी तक आपने नहीं देखा तो उसका लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिलने वाला है, वहाँ से आप ज़रूर देख लीजिए। अब दोस्तों दूसरा भाग, और सबसे पहले कुछ एक पंक्तियाँ हैं दोस्तों आपके सामने। चार बांस चौबीस गज अंगुल अष्ट प्रमाण, ता ऊपर सुल्तान है मत चूके चौहान। दोस्तों ये पंक्तियाँ जो हैं अपने आप में एक बहुत ही गूढ़ कहानी लिए हुए हैं। अगर आपने जो है सुना है पृथ्वीराज चौहान के बारे में तो आप ज़रूर इन पंक्तियों से वाकिफ़ होंगे। अगर आपने कोई टीवी शो देखा है इस बारे में या फिर कोई मूवी देखी है तो डेफिनेटली आप ये पंक्तियाँ जानते होंगे। अगर नहीं जानते हैं तो मैं समझा देता हूँ। चार बांस चौबीस गज मतलब चार बांस लंबाई और चौबीस गज ये सब लंबाई है। अंगुल अष्ट प्रमाण मतलब ये है कि जो अंगुलियाँ हैं <clears throat> माफ़ कीजिए, जो अंगुलियां हैं वो अष्ट यानी कि आठ अंगुलियां उससे आगे। तो ये जो नाप है चार बांस फिर चौबीस गज फिर आठ अंगुलियां, ये इतना प्रमाण है, मतलब ये इतना सबूत है कि दूरी कितनी है। ता ऊपर सुल्तान है मतलब इतनी दूरी के बाद बैठा कौन? सुल्तान मोहम्मद गौरी। मत चूके चौहान। तो ये जो पंक्तियां थी दोस्तों ये कही थी कवि चंद बरदाई ने, जो कि साथ में थे पृथ्वीराज चौहान के। उस समय जब उनको, मतलब मैं अगर गलत जो है अगर नहीं कह रहा तो कम से कम सोलह बार, I think अगर मैं जो है गलत नहीं कह रहा हूँ तो सोलह बार मोहम्मद गौरी को पराजित किया। लेकिन सत्रहवीं बार जब पृथ्वीराज चौहान, अगर मैं गलत हूँ तो दोस्तों मुझे करेक्ट कीजिएगा आप कमेंट्स में, और सत्रहवीं बार जब पृथ्वीराज चौहान उससे हार गए किसी कारणवश तो उनको वो पकड़ के अपने वहाँ ले गया, शायद काबुल ले गया, अगर मैं गलत कहानी नहीं बता रहा हूँ तो, तो काबुल ले गया और वहाँ पर उनके साथ उसने क्या घटना की कि उनकी आंखें निकाल ली। आप हद देखिए, एक जीवित व्यक्ति की आंखें निकाली जा रही है, वो भी तब, वो भी उस इंसान की जो उसको सोलह बार पराजित करने के बावजूद छोड़ता रहा, क्योंकि एक राजपूत का, एक क्षत्रिय का ये धर्म होता है कि वो निहत्थे पर हमला नहीं करता। ठीक वैसे उसका धर्म होता है कि दुश्मन, लड़ाई खत्म होने के बाद दुश्मन दुश्मन नहीं रहता, वो इंसान रहता है, इसलिए उसको छोड़ दिया। और जब उसने एक बार उनको पकड़ लिया पृथ्वीराज चौहान को, तो देखिए क्या हालत की। अब उनकी आंखें निकाली जा चुकी हैं, और लेकिन वो उनकी तीरंदाजी इतनी बढ़िया, इतनी बेस्टेस्ट है कि उनके साथ जो कवि है चंद बरदाई, वो ये पंक्तियाँ कहते हैं कि चार बास चौबीस गज अंगुल अष्ट प्रमाण, ता ऊपर सुल्तान है मत चूके चौहान, और चौहान नहीं चूके। और इससे ज़्यादा मैं कोई शब्दों में बयान नहीं कर सकता इस एक इन पंक्तियों के मतलब को, क्योंकि ये अपने आप में बहुत ही गहराई लिए हुए हैं कि एक तरफ कोई धार्मिक व्यक्ति है और एक तरफ बहुत ही जो है घटिया किस्म का एक व्यक्ति, मैं अगर गलत नहीं कह रहा हूँ तो उसने उनके साथ क्या किया। लेकिन देखिए उस व्यक्ति की वीरता देखिए कि उन्होंने खाली एक आवाज़ सुन के, खाली एक अनुमान के आधार पर एक अपने अनुभव को प्रयोग करते हुए उस निशाने को सही जगह लगाया। तो मैं समझता हूँ इससे बढ़िया एक उदाहरण नहीं मिल सकता वीरता का। तो दोस्तों प्रश्न, पहले प्रश्न शुरू करते हैं। Prithviraj Raso के रचयिता कौन थे? मोहनोत नैणसी, पृथ्वीराज चौहान, चंद बरदाई या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों Prithviraj Raso के जो रचयिता थे वो मैंने अभी बताया चंद बरदाई थे। अगला प्रश्न, सर्वाधिक लंबे समय तक एक ही प्रदेश पर राज्य करने वाला संसार का एकमात्र राजवंश कौन सा है? दिल्ली का मुगल वंश, मारवाड़ का राठौड़ राजवंश, अजमेर का चौहान वंश या फिर उदयपुर का गुहिल वंश। तो दोस्तों वो कौन सा वंश है जिसने सबसे अधिक समय तक, लंबे समय तक एक ही प्रदेश पर राज्य किया है? तो वो है दोस्तों उदयपुर का गोहिल वंश। ऐसा वंश जिसने जो है एक ही राज्य पे काफ़ी लंबे समय तक राज किया और दुनिया में इतने लंबे समय तक एक ही राज्य पे किसी ने राज नहीं किया है। अगला प्रश्न दोस्तों, अजमेर स्थित शाही दौलत बाग का निर्माण किसने करवाया? अकबर, औरंगजेब, जहांगीर या शाहजहां। तो अजमेर में जो शाही दौलत बाग है दोस्तों उसका निर्माण जहांगीर ने कराया। वर्तमान में इसे सुभाष उद्यान के नाम से जाना जाता है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। ब्रिटेन के प्रधानमंत्री डेविड लॉयड द्वारा किस प्रधानमंत्री, किस माफ कीजिएगा, किस राज्य के शासक को पूर्व से आए एक बुद्धिमान व्यक्ति और अपने महान देश के पौरुष का शानदार नमूना की संज्ञा दी? तो ब्रिटेन के जो प्रधानमंत्री थे डेविड लॉयड, उन्होंने एक व्यक्ति को ये संज्ञा दी थी और वो कहाँ के जो है राजा थे? बीकानेर, जोधपुर, जयपुर, अलवर। तो दोस्तों वो जोधपुर के महाराजा गज सिंह थे, उनको उन्होंने ये संज्ञा दी थी। अगला प्रश्न, किस शासक के समय चौहानों का जो है स्वर्ण काल कहा गया? विग्रहराज चतुर्थ, सोमदेव, वासुदेव या अजयराज। तो दोस्तों वो कौन सा काल था जब चौहानों का स्वर्ण काल माना जाता? वो है विग्रहराज चतुर्थ। टोंक के बीसलपुर बीसल सागर बांध का निर्माण विग्रहराज चतुर्थ ने करवाया था। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। बीसल देव का दरबारी जिसने विग्रहराज नाटक, जिसका दूसरा नाम ललित विग्रहराज है, की रचना की थी, वो कौन थे? सोमदेव, सामदेव, कृष्णदेव या फिर इनमें से कोई नहीं। तो विग्रहराज नाटक के जो रचयिता है दोस्तों वो है सोमदेव। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अढ़ाई दिन के झोंपड़े के संबंध में सत्य कथन कौन कौन से है? अ, ग्यारह सौ अट्ठावन ईस्वी में अजमेर में इस इसे जो है संस्कृत कॉलेज का निर्माण विग्रहराज चतुर्थ ने कराया, जिसमें देवी सरस्वती का मंदिर भी स्थित है। ब, ये राजस्थान की पहली मस्जिद कहलाती है। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट पंक्ति यहाँ पे कि ये राजस्थान की पहली मस्जिद कही जाती है। कौन सी? अढ़ाई दिन का झोंपड़ा अजमेर। स, मुस्लिमों द्वारा मस्जिद निर्माण हेतु ध्वस्त किए गए मंदिरों की श्रृंखला में झोपड़ा ही प्रथम मंदिर है। और द, बीसल देव द्वारा रचित हरिकेली नाटक का आधा भाग अढ़ाई दिन के झोंपड़े की दीवारों पर उत्कीर्ण है। तो दोस्तों इसमें से कौन से कथन सही हैं? आप विकल्प देखिए। तो दोस्तों ये सभी के सभी कथन जो हैं वो सही हैं और वर्तमान में इसे सोलह खंभों का महल भी कहा जाता है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। पृथ्वीराज चौहान द्वारा विद्वानों को प्रोत्साहित करने के लिए कला साहित्य विभाग की स्थापना कहाँ पर की गई? जयपुर, अजमेर, जोधपुर, सिरोही। तो पृथ्वीराज चौहान ने ये जो कला साहित्य विभाग की जो स्थापना की वो अजमेर में की और इसके प्रथम अधिकारी पद्मनाभ को बनाया गया था। अगला प्रश्न, हिंदी ब्रज भाषा वाली हिंदी का प्रथम महाकवि किसे माना जाता है? भारतेंदु हरिश्चंद्र, जयशंकर प्रसाद, रस खान या फिर चंद बरदाई। तो दोस्तों ब्रज भाषा हिंदी का जो प्रथम महाकवि माना जाता है वो चंद बरदाई को माना जाता है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। सुप्रसिद्ध लेखक चंद बरदाई का जन्म कहाँ हुआ था? सिंध, कराची, लाहौर, मुल्तान। तो दोस्तों चंद बरदाई का जो जन्म हुआ था वो लाहौर में हुआ था। हरिकेली नामक नाटक के रचयिता कौन है? बीसलदेव, वासुदेव, सोमदेव या नरपति नालह। तो हरिकेली नाटक के जो रचयिता दोस्तों वो है बीसलदेव और बीसलदेव द्वारा रचित हरिकेली नाटक जिसका आधा भाग अढ़ाई दिन के झोंपड़े की दीवारों पर और आधा भाग ब्रिस्टल में स्थित राजा राममोहन राय के स्मारक पर उत्कीर्ण है। तो दोस्तों ये एक बहुत ही स्पेशल फैक्ट आप कह सकते हैं, जहां आधा भाग इंडिया में है और आधा भाग जो है ब्रिटेन में है। अगला प्रश्न, बीसलदेव रासो के रचयिता कौन है? बीसलदेव, कुमारपाल, जगदेव या नरपति नालह। तो बीसलदेव रासो के जो रचयिता दोस्तों वो है नरपति नालह। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। किस सूफी संत को मोहम्मद गौरी ने सुल्तान उल हिंद की उपाधि दी थी? अमीर खुसरो को, बाबा फरीद को, निजामुद्दीन औलिया को या फिर शेख मोइनुद्दीन चिश्ती को? तो मोहम्मद गौरी ने सुल्तान उल हिंद जो कहा था वो शेख मोइनुद्दीन चिश्ती को कहा था। शेख मोइनुद्दीन चिश्ती मूलतः संजरी ईरान के निवासी थे। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। चंदावर का युद्ध कब हुआ? ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी, ग्यारह सौ बानवे ईस्वी, ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी या फिर ग्यारह सौ छियानवे ईस्वी। तो दोस्तों चंदावर का जो युद्ध हुआ वो ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में हुआ। यमुना नदी के किनारे हुए इस युद्ध में गौरी ने जयचंद को पराजित करके खत्म कर दिया था। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। मोहम्मद गौरी द्वारा भारत पर प्रथम आक्रमण कब किया गया? ग्यारह सौ साठ ईस्वी, ग्यारह सौ सत्तर ईस्वी, ग्यारह सौ चौहत्तर ईस्वी या फिर ग्यारह सौ पचहत्तर ईस्वी। तो दोस्तों मोहम्मद गौरी ने भारत पर पहला आक्रमण किया था ग्यारह सौ पचहत्तर ईस्वी में मुल्तान पर किया था। अगला प्रश्न, तराइन के पहले और दूसरे युद्ध कब कब हुए थे? ग्यारह सौ इक्यानवे, ग्यारह सौ तिरानवे, ग्यारह सौ नब्बे, ग्यारह सौ बानवे, ग्यारह सौ इक्यानवे, ग्यारह सौ बानवे या फिर ग्यारह सौ तिरानवे और ग्यारह सौ चौरानवे। तो दोस्तों तराइन का जो पहला और दूसरा युद्ध लड़ा गया था वो ग्यारह सौ इक्यानवे और बानवे में लड़ा गया था। अगला प्रश्न, तराइन के दोनों युद्धों में पृथ्वीराज चौहान का सेनापति कौन था? मान सिंह, उदय सिंह, खांडे राव या मल्हार राव। तो दोस्तों तराइन के दोनों युद्ध में पृथ्वीराज चौहान का सेनापति जो था वो खांडे राव था। तराइन के दूसरे युद्ध से पहले मोहम्मद गौरी ने पृथ्वीराज के पास किवाम उल मुल्क नामक दूत को अधीनता स्वीकार करवाने हेतु भेजा था, लेकिन उन्होंने नहीं की थी। कन्नौज के गैडवाल वंशीय शासक जयचंद के आमंत्रण पर गौरी द्वारा पृथ्वीराज चौहान पर हमला किया गया था। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। रणथंभौर में चौहान वंश की नींव कब डाली गई? ग्यारह सौ नब्बे ईस्वी, ग्यारह सौ बानवे ईस्वी, ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी या फिर ग्यारह सौ छियानवे ईस्वी। तो रणथंभौर में चौहान वंश की दोस्तों जो नींव डाली गई वो ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में डाली गई थी। गोविंद राज प्रथम शासक थे उस समय। अगला प्रश्न, बारह सौ इक्यानवे बानवे के रणथंभौर आक्रमण के समय ऐसे दस जो है ये किसने कहा था कि ऐसे दस किलों को मैं मुसलमान के एक बाल के बराबर भी नहीं समझता। ये कथन जो है किसका था? रणथंभौर आक्रमण के समय अलाउद्दीन खिलजी, अकबर या फिर तैमूर लंका या फिर जलालुद्दीन खिलजी का। तो दोस्तों जलालुद्दीन खिलजी का ये कथन था कि ऐसे दस रणथंभौर के किले को लेकर उन्होंने कहा कि ऐसे दस किलों को मैं मुसलमान के एक बाल के बराबर भी नहीं मानता हूँ। तो उनका घमंड देखिए। अगला प्रश्न, खड़ी हिंदी बोली के प्रथम कवि कौन थे? अमीर खुसरो, हसन निजामी, चंद बरदाई या फिर अबुल फजल। तो खड़ी हिंदी बोली के प्रथम कवि जो थे वो अमीर खुसरो थे। अमीर खुसरो खजाइन उल फुतूह और तुगलकनामा जैसे प्रसिद्ध रचनाओं हेतु भी जाने जाते हैं। अमीर खुसरो को हिंदी की तूती नाम से भी जाना जाता है। अगला प्रश्न, तिरिया तेल व हमीर हठ न चढ़े दूजी बार, मतलब ये कथन जो है वो किस शासक से संबंधित है? सवाई जय सिंह, हमीर राठौड़, हमीर देव चौहान या फिर हमीर जो है राठौड़ के बारे में। तो दोस्तों दो विकल्प एक जैसे हैं, हमीर देव चौहान जो है इसमें सही विकल्प है वो यहाँ मैं देना भूल गया हूँ। तो हमीर देव चौहान जो है उनके संबंधित ये कथन है कि तिरिया तेल और हमीर हट, हट चढ़े न दूजी बार, मतलब ये है कि एक बार अगर तेल नीचे गिर जाए तो वो दूसरी बार चढ़ चढ़ता नहीं, मतलब उसको वापस एकत्रित करना बड़ा मुश्किल है। ठीक वैसे अगर हमीर राजा हमीर जो है उन्होंने अगर हट कर ली तो दूसरी बार वो मानते नहीं, हट से पीछे नहीं हटते हैं। ये कथन है दोस्तों। आगे, आज कुफ्र का गढ़ इस्लाम का घर हो गया, रणथंभौर विजय के पश्चात ये कथन किसके द्वारा किया गया, कहा गया था? जयानक, अली बख्श, अमीर खुसरो या चंद बरदाई। तो दोस्तों रणथंभौर विजय के बाद ये कथन जो है वो कहा गया था अमीर खुसरो के द्वारा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। चौहानों की नाडोल शाखा के संस्थापक कौन थे? कीर्तिपाल, अहिल चौहान, उदयभान, लक्ष्मण चौहान। तो दोस्तों चौहानों की जो नाडोल शाखा थी उसके संस्थापक लक्ष्मण चौहान थे। इस शाखा की स्थापना 960 ईस्वी में की गई थी। खानवा का युद्ध कब हुआ? 1515 ईस्वी, 1525 ईस्वी, 1537 ईस्वी या फिर 1527 ईस्वी। तो दोस्तों खानवा का जो युद्ध था वो 1527 ईस्वी में हुआ था। इस युद्ध में महाराणा प्रताप का साथ सिरोही के शासक अखेराज देवड़ा ने दिया था, जिन्हें उड़ना अखेराज के नाम से भी जाना जाता था। अगला प्रश्न दोस्तों, बूंदी के किस शासक को हाड़ौती का कर्ण कहा जाता था? हमीर सिंह हाडा, सुरजन सिंह हाडा, राम सिंह हाडा या फिर अनिरुद्ध सिंह हाडा। तो बूंदी का कौन सा शासक था जिनको हाड़ौती का कर्ण कहते थे? तो दोस्तों वो थे सुरजन सिंह हाडा, जिनको हाड़ौती का कर्ण कहा जाता था उनकी दानवीरता के कारण। द्वारिका में रणछोड़ मंदिर का निर्माण सुरजन सिंह हाडा द्वारा ही करवाया गया था। अगला प्रश्न, एक दुखांत कहावत है दोस्तों, हाडो ले डूबियो गणगौर, किस हाडा शासक के बारे में प्रचलित हैं? सुरजन सिंह हाडा, राम सिंह हाडा, विष्णु सिंह हाडा या फिर जोध सिंह हाडा। तो ये किस हाडा शासक के बारे में है दोस्तों? तो वो है जोध सिंह हाडा के बारे में। ये क्यों है? क्योंकि बूंदी के राव अनिरुद्ध सिंह के पुत्र जोध सिंह हाडा 1706 ईस्वी में गणगौर की मूर्ति और अपनी रानियों के संग नाव में सैर करते समय दुर्घटना का शिकार हो गए थे, इसलिए लोगों ने ये एक दुखांत कहावत जो है बनाई कि हाडो ले डूबियो गणगौर, मतलब हाडो नाव में बैठे और वो गणगौर को लेकर डूब गए। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय राजपूताना का एकमात्र शासक कौन था जिसने अंग्रेजों का साथ नहीं दिया था?
प्रताप सिंह, राम सिंह हाडा, गज सिंह, अर्जुन सिंह। तो दोस्तों वो थे राम सिंह हाडा, जिन्होंने अठारह सौ सत्तावन के संग्राम के समय जो है अंग्रेजों का साथ नहीं दिया था अपने मारवाड़ जो राज्य है उसकी तरफ से, राजपूताना का जो राज्य है उसकी तरफ से। अगला प्रश्न दोस्तों, विधिवत रूप से राजस्थान की आंतरिक राजनीति में मराठों का हस्तक्षेप किस राज्य के उत्तराधिकार को लेकर आरंभ हुआ? नागौर, जोधपुर, उदयपुर, बूंदी। तो दोस्तों ये सारा झगड़ा मराठों का और अपने मारवाड़ियों का जो था वो था बूंदी को लेकर, राजपूत वर्सेज मराठा का। और वंश भास्कर के रचनाकार कौन थे दोस्तों? कवि कल्लोल, सूर्यमल मिश्रण, कवि चंद बरदाई या फिर अबुल फजल। तो वंश भास्कर के जो रचनाकार थे दोस्तों वो थे सूर्यमल मिश्रण। राम सिंह हाडा के शासनकाल में इस ग्रंथ की रचना की गई थी, लेकिन रचनाकार जो थे वो सूर्यमल मिश्रण थे। अगला प्रश्न दोस्तों, चांदखेड़ी के प्रसिद्ध जैन मंदिरों का निर्माण कोटा के किस शासक द्वारा करवाया गया? जालिम सिंह हाडा, भीम सिंह हाडा, किशोर सिंह हाडा या शत्रुपाल हाडा। तो वो कौन से जो हाडा शासक थे जिन्होंने चांदखेड़ी के जैन मंदिरों का निर्माण जो है कराया था दोस्तों? तो वो थे कोटा के किशोर सिंह हाडा। चांदखेड़ी जो है अभी झालावाड़ जिले में, क्योंकि बाद में अलग हो गए थे। राजस्थान में अंग्रेजों द्वारा बनाई गई आखिरी रियासत कौन सी थी? कोटा, बूंदी, झालावाड़, बांसवाड़ा। तो दोस्तों वो थी झालावाड़। ये झालावाड़ है दोस्तों, झालावाड़ वो रियासत थी जो आखिर में अंग्रेजों ने अलग की थी। अठारह सौ अड़तीस में झालावाड़ एक स्वतंत्र रियासत बनी। झालावाड़ का प्रथम शासक मदन सिंह था और जिनका अपने जो है बहनोई से झगड़ा हो गया था और बहनोई के वहाँ पे वो प्रधानमंत्री थे, तो इनको अलग अलग कर लिया गया कोटा से अलग करके। झालावाड़ का अंतिम शासक जो था वो राज राणा हरिश्चंद्र था दोस्तों। अगला प्रश्न, राजस्थान के वह शासक जो अछूतोद्धार हेतु किए गए अपने प्रयासों के कारण सुधारक उपनाम से कविता लिखते थे, मतलब जो अछूत थे, जो नीची जाति जनजाति के लोग थे, उनसे भेदभाव खत्म करने हेतु ये जाने गए, तो वो कौन थे? किशोर सिंह, राज राणा राजेंद्र सिंह, शत्रुपाल सिंह या महेंद्र सिंह। तो वो थे दोस्तों राज राणा राजेंद्र सिंह, जो किस नाम से कविताएं लिखते थे? सुधाकर उपनाम से। तो दोस्तों ये था हमारा सेकंड पार्ट, और अगर पहला पार्ट नहीं देखा तो आप लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आगे बहुत सारे पार्ट ऐसे आने वाले हैं जहां हम राजस्थान के जीके के बारे में बात करेंगे और उसमें करेंगे कुछ फेमस हस्तियों पर्सन्स के बारे में। Thank you very much for watching. नमस्कार, धन्यवाद।